दिन बदला, साल बदले, लेकिन नहीं बदली तस्वीर, नहीं बदले हालात। साल दर साल बीतते चले गए, लेकिन तस्वीर वैसी की वैसी। देखिए पीछे जो आप ये सफ़ेद शाह पूरा का पूरा एक चादर बिछी हुई देख रहे हैं, ये नज़ारा भले ही बेहद खूबसूरत लग रहा हो, लेकिन ये बेहद खतरनाक है और ये वही तस्वीर है जो हर साल हमें देखने को मिलती है और हर साल बड़े-बड़े दावे सुनने को मिलते हैं। चाहे साल 2020 हो, चाहे साल 2015 हो, चाहे उससे पहले के साल रहे हो, हर सरकार आई, हर सरकार ने बड़े-बड़े दावे किए और यमुना की हालात बद से और बदतर होते चले गई। ये तस्वीर साफ दिखा रही है। अब अगले 20 दिनों के बाद यहाँ पर फिर से बड़ी संख्या में श्रद्धालु जुटेंगे chhath puja के मौके पर, लेकिन उसके बावजूद देखिए किस तरह के हालात हैं। और इसके लिए सबसे बड़े जिम्मेदार वही है कि यानी कि यमुना में pollution लेवल एक बार फिर से बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। केमिकल की मात्रा जब बढ़ती है तो अक्सर ऐसी तस्वीरें नज़र आती हैं और उसके बाद शुरू हो जाते हैं बड़े-बड़े दावे, बड़ी-बड़ी बातें कि अगले साल यमुना की पूरी तस्वीर बदल चुकी होगी, लेकिन तस्वीर वही की वही है। और तस्वीर इतनी भयानक है, इतनी बदरंग है कि लोग, अ, मजबूरी में यहाँ पर उन्हें आना पड़ता है क्योंकि श्रद्धा जुड़ी हुई है। और लेकिन उसके बावजूद भी कंडीशन ऐसी, अ, बुरी है कि इस पानी में पैर रखना भी, अ, बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, कहीं बीमारियों की चपेट में आ सकता है। उसके बावजूद लोगों को यहाँ पर आकर ना सिर्फ, अ, नहाना पड़ता है बल्कि इस पानी को श्रद्धापूर्वक उन्हें अपने, अ, मुंह में भी, अ, पीना पड़ता है। तो यानी कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि लोगों के लिए कितनी बड़ी दुविधा है इन तस्वीरों को देखकर। अ, हालांकि दिल्ली सरकार लगातार दावे करती रही है, वादे करती रही है, अ, साल दर साल, और हर बार, अ, चुनावी एजेंडा भी ये मुख्य होता है कि यमुना की सफाई की जाएगी, लेकिन यमुना अपनी बदहाली पर आंसू बहाने के लिए आज भी मजबूर है। कैमरा कलिकांत के साथ केवल कौशिक, News24 delhi.